Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck 222। मैं हूँ पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक और नई रीडिंग। और आज हमारी इस रीडिंग का टॉपिक है कि आप जिस पर्सन के साथ डील कर रहे हैं या जिनके लिए भी आप आज इस रीडिंग तक आए हैं, क्या उस पर्सन को आपकी खामोशियाँ डरा रही हैं या नहीं डरा रही हैं? और अगर उन्हें आपकी खामोशियाँ डरा रही है तो किस तरह से डरा रही हैं, उनके ऊपर आपकी खामोशियों का क्या असर पड़ रहा है? तो यही चीज़ें चेक करने की कोशिश कर रहे हैं, करंट अपडेट देखने की यहाँ पर कोशिश करी जा रही है। बस गाइस, आपको यहाँ पर ये ज़रूर ध्यान रखना होगा कि अगर आपने अपने आप को पूरी तरह से साइलेंट मोड पर डाल रखा है, भले शुरुआत आपके पर्सन की साइड से हुई हो, लेकिन आपने भी अपने आप को खामोश कर रखा है, अगर वो आपको किसी तरह का साइलेंट ट्रीटमेंट दे रहे हैं तो आप भी वहाँ पर उसी ट्रीटमेंट को फॉलो करते हुए अपने आप को खामोश रख रहे हो, तो इस चीज़ का असर उनके ऊपर किस तरह से पड़ रहा है, क्या उन्हें वो खामोशियाँ डरा रही हैं या नहीं, ये चीज़ें देखी जा रही हैं। आपको यहाँ पर ये ज़रूर ध्यान रखना होगा, रीडिंग जो भी होती है वो जनरल, कलेक्टिव और एक टाइमलेस रीडिंग होती है। मैरिड अनमैरिड कोई भी पर्सन ये रीडिंग देख सकता है। ऑल साइन बेस्ड यहाँ पर रीडिंग होगी, जेंडर स्पेसिफिक बिल्कुल भी नहीं होगा, यानी कि लड़का लड़की कोई भी रीडिंग देख सकता है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं और सबसे पहले यही चेक करेंगे कि क्या आपकी खामोशियाँ आप जिस भी पर्सन को बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं, जिनके साथ भी आप इस वक्त में रिलेशनशिप में हैं, उन्हें वो डरा रही है या नहीं। ठीक है, जब मैं यहाँ पर रीडिंग कर रही हूँ तो उस वक्त में डेफिनेटली आपको अपने पार्टनर का नाम ज़रूर लेना है या उनसे रिलेटेड जो भी अच्छी बातें आपको याद आती हैं उसके बारे में ज़रूर लेना है। उसी पार्टनर के बारे में आपको सोचना है या उनका नाम लेना है जिनके लिए आप आज इस रीडिंग तक आए हैं। ठीक है, उसके अलग गाइज, अगर चैनल पर आप मेरे साथ पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आप लोगों के पास मेरी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन ईजिली पहुँच सके और आप रीडिंग को देख सकें। और उसके अलग अगर आप मेरे साथ पहले से ही जुड़े हुए हैं तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide, मुझे गाइड कीजिए, बताइए क्या मेरे व्यूअर्स के पार्टनर को उनकी खामोशियाँ डरा रही हैं या नहीं। यूनिवर्स गाइड कीजिए, क्या इन्हें इनकी खामोशियाँ डरा रही है? यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। तो first one is participation, letting go, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या व्यूअर्स के पर्सन को मेरे व्यूअर्स की खामोशी डरा रही हैं। अलोननेस। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या व्यूअर्स के पर्सन को उनकी खामोशियाँ डरा रही हैं या नहीं। Cleansing to the past. Guide कीजिए यूनिवर्स और बताइए कि इस पर्सन को मेरे व्यूअर्स की खामोशी डरा रही हैं। Politics. Bottom of the deck यहाँ पर है स्लोइंग डाउन। गाइड कीजिए universe, please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide, मुझे गाइड कीजिए, बताइए कि व्यूअर्स के पर्सन को उनकी खामोशियाँ डरा रही हैं। यूनिवर्स गाइड कीजिए और बताइए। सॉलिट्यूड, क्या इन्हें मेरे व्यूअर्स की खामोशियाँ डरा रही हैं? यूनिवर्स गाइड कीजिए और बताइए। मूविंग ऑन। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या व्यूअर्स के पर्सन को मेरे व्यूअर्स की खामोशियाँ डरा रही है या नहीं। यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। डिस्ट्रप्शन। गाइड कीजिए यूनिवर्स। प्रॉस्पेरिटी बिगिंस। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या व्यूअर्स के पर्सन को इनकी खामोशियाँ डरा रही हैं या नहीं। यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। तो यहाँ पर आया है the waiting game and bottom of the deck है टेम्पटेशन। गाइड कीजिए universe, please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide, मुझे गाइड कीजिए। अपसेट। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या इन्हें मेरे व्यूअर्स की खामोशियाँ डरा रही हैं। कम्युनिकेशन। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए। मेमोरीज। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या मेरे व्यूअर्स के पर्सन को उनकी खामोशियाँ डरा रही हैं। मूव ऑन। एक कार्ड और दीजिए यूनिवर्स बताइए। Codependency. And bottom of the deck है यहाँ पर चेंज। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले एनर्जीज डिस्कस करेंगे। ये जो भी एनर्जीज मैं आपको बता रही हूँ ये उसी पर्सन की होगी जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं। जैसे यहाँ पर है टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या एंड मकर राशि, एरीज, लियो एंड सजिटेरियस, मेष, सिंह एंड धनु राशि, कैंसर, पाइसेस एंड स्कॉर्पियो, कर्क, मीन एंड वृश्चिक राशि और जेमिनाई, लिब्रा एंड एक्वेरियस, मिथुन, तुला एंड कुंभ राशि। नंबर मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए सिक्स और सेवन यानी कि जून और जुलाई मंथ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिख रहा है, जो किसी ना किसी तरह से आपसे रिलेट करता होगा, चाहे डायरेक्टली आपसे रिलेट करता हो या इस पर्सन के माध्यम से ही क्यों ना रिलेट करता हो। तो थोड़ी सी पास्ट के बारे में बात करते हैं कि आखिर आप लोगों के बीच में ये खामोशी आई क्यों, कि आप भी चुप हो और आपके पार्टनर भी चुप है। जैसे मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर जिनसे भी आप डील कर रहे हैं ये काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव एनर्जी में रहते हैं या कच्चे कानों के हैं, किसी की भी बातों में ये तुरंत आ जाते हैं, कोई भी इन्हें अपनी बातों में ले लेता है और मोस्ट प्रोबेबली इनके आसपास के जो लोग हैं, फैमिली के जो मेंबर हैं, ये उनकी बातों में बहुत ईज़िली आ जाते हैं क्योंकि ये बहुत कच्चे कानों के हैं या फिर थोड़ा सा शॉर्ट टेम्पर्ड है, तो कोई इनके सामने आपके अगेंस्ट कोई छोटी सी भी बात बोलता है या बोलती है तो ये पर्सन तुरंत भड़बड़ा जाते हैं, उस चीज़ को शांति से बैठकर ना तो डील करते हैं ना उसे समझने की कोशिश करते हैं। और कहीं ना कहीं यही बात आप लोगों के बीच में हुई है कि इस पर्सन ने आपसे कोई ऐसी बात बोली है जिस रीज़न की वजह से आप लोगों के बीच में ये टावर मूवमेंट आया, ये डिस्ट्रप्शंस आए, आप लोग अलग-अलग हो गए। इस पर्सन ने उस वक्त में आपके ऊपर किसी और की भड़ास निकाली या जिसने भी इन्हें आपके अगेंस्ट करा उसकी भड़ास निकाली और अल्टीमेटली इन्होंने कहीं ना कहीं आपसे ऐसा भी बोला कि आपसे दूर जा रहे हैं, ये मूव ऑन कर रहे हैं, ये आपके साथ रिलेशनशिप में नहीं रहना चाहते, चाहे आप मैरिड हो या अनमैरिड हो या आप एक मैरिड पर्सन से ही क्यों ना डील कर रहे हो, लेकिन सब सूरतों में इन्होंने कहीं ना कहीं आपसे ऐसा ही बोला कि आपसे मूव ऑन कर रहे हैं या आपसे दूर जा रहे हैं। तो आप लोगों के बीच में जो डिस्ट्रप्शन आया वो मुझे कहीं और से आता हुआ दिख रहा है, वजह कहीं और से आते हुए ज़्यादा दिख रही है। उसके अलग यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि ये पर्सन जब आपसे मूव ऑन कर गए, इन्होंने अपने आप को चुप कर लिया, तो बेसिकली ये एक वेटिंग गेम खेल रहे थे, आपको एक साइलेंट ट्रीटमेंट दे रहे थे। जो साइलेंट ट्रीटमेंट इनकी साइड से ये था कि जो भी मिस्टेक हुई है या इनके गुस्से करने की वजह कहीं ना कहीं आप ज़्यादा हो, तो ये पर्सन आपके साथ एक गेम खेल रहे थे स्टार्टिंग से ही कि इन्होंने अपने आप को चुप कर लिया और इवन इन्होंने ऐसा ही दिखाया कि देखो अगर ये आपकी लाइफ में नहीं रहे तो आपका क्या होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पर कोडिपेंडेंसी का कार्ड ये इंडिकेट कर रहा है कि आपको इस पर्सन की इतनी ज़्यादा आदत हो गई थी कि आप इनके बिना वन परसेंट भी नहीं रह सकते थे, अकेले नहीं रह सकते थे, आप इन पर बहुत डिपेंड थे। और इसी रीज़न की वजह से जब आप लोगों के बीच में ये आर्ग्यूमेंट्स हुए, ये कॉन्फ्लिक्ट हुए, ये डिस्ट्रप्शन आया, तो इन्होंने अपने आप को चुप करा और आपको ऐसा इंडिकेट करने की कोशिश करी कि अब आप रहकर दिखाओ इनके बिना, क्योंकि ये आपको अच्छे से जानते थे, आप इन पर बहुत डिपेंड हो। और फिर उसके बाद ये कहीं ना कहीं एक उम्मीद कर रहे थे, एक एक्सपेक्टेशन रख रहे थे कि अब आप आकर इनकी तरफ खुद से एफर्ट करोगे, खुद से चीज़ों को डील करोगे, फिर चाहे उसके लिए आपके सामने कितने भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्यों ना आए। यानी कि इस पर्सन ने जानबूझकर कर आपको ऐसे हालातों में भेजा, ये चीज़ें हैं। एक पॉलिटिक्स जैसी एनर्जीज मुझे इस पर्सन की साइड से दिखी और इसी रीज़न की वजह से इन्होंने अपने आप को चुप करा और कम्युनिकेशन को पूरी तरह से बंद कर दिया और आपको यही शो करा कि भाई आपसे मूव ऑन कर रहे हैं, ठीक है। तो ये पास्ट हुआ और मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि आप इन चीज़ों से डेफिनेटली परेशान भी हुए हो। जो इन्होंने आपकी लाइफ में ये माहौल या डिस्ट्रप्शन लेकर आए, उन चीज़ों से डेफिनेटली आप बहुत टूटे हो, बहुत अकेला अपने अपने आप को फील करा और आपने इस चीज़ से, इस ट्रॉमा से निकलने के लिए बहुत वक्त भी लिया, ठीक है। स्लोइंग डाउन यानी कि आपने भी मूव ऑन करने के लिए या अपने आप को संभालने में बहुत वक्त लिया, आपका प्रोसेस भी बहुत धीरे धीरे आगे बढ़ा। अब फाइनली इस रिलेशनशिप में ये हुआ ना आप बात कर रहे हो ना ये बात कर रहे हैं और दोनों ही कहीं ना कहीं एक वेटिंग गेम खेल रहे हैं। ये वेट कर रहे हैं स्टार्टिंग से, जो मैं आपको बता चुकी हूँ, और आप वेट कर रहे हो कि भाई आपकी साइड से गलती नहीं हुई है, आपने ही सारी मिस्टेक नहीं करी है, तो आप भी वेटिंग मोड पर हो या सामने वाला अब एफर्ट नहीं करना चाहता, रिलेशनशिप में नहीं आना चाहती, तो ठीक है अब आप भी चुप बैठोगे। तो ये आप लोगों के बीच में सिनेरियो चल रहा है जो अब पहले से पूरी तरह से बदल गया है, ये चीज़ें हैं। अब सवाल पर आते हैं कि अब इस खामोशी का, आपकी साइड की खामोशी का इस पर्सन के ऊपर क्या इफ़ेक्ट पड़ रहा है या आपकी खामोशी इस पर्सन को किस तरह से डरा रही है। अल्टीमेटली अब इस पर्सन को ऐसा फील होने लगा है कि आप भी अब मूव ऑन कर रहे हो, ये तो आपको एक ड्रामा करके दिखा रहे थे, आप पर सारा ब्लेम डालकर दिखा रहे थे या एक पॉलिटिक्स खेल रहे थे, लेकिन आप अल्टीमेटली इन चीज़ों से निकल गए हो, आप तो, आपने तो अलग ही रास्ता ले लिया है मूव ऑन करने का। तो इस पर्सन को अल्टीमेटली आपकी खामोशी इस तरह से डरा रही है कि आप बदले तो नहीं, आपने चीज़ों को सही तो नहीं करा, आपने मूव ऑन कर लिया, ठीक है। और यही चीज़ें इस पर्सन को बहुत ज़्यादा अपसेट कर रही हैं, यही चीज़ें इस पर्सन को तोड़ रही हैं अंदर से, यानी कि गेम कुछ और खेला और यहाँ पर उसका रिज़ल्ट कुछ और ही आ गया। इस पर्सन को आपकी खामोशी अब ये डरा रही हैं क्योंकि अल्टीमेटली अगर आपने मूव ऑन कर लिया तो ये अकेले रह गए हैं, ये आपको सिर्फ एक्ट करके दिखा रहे थे लेकिन इसका रिज़ल्ट कुछ और ही हुआ। ये चीज़ें इस पर्सन को डरा रही हैं आपकी तरफ से या आप जैसा एक्ट करके दिखा रहे हो वो चीज़ों से। और इसी रीज़न की वजह से कहीं ना कहीं इस पर्सन के माइंड में ये थॉट चलते रहते हैं कि जो भी पास्ट में हुआ, ये जो भी ये किसी की बातों में आकर आप पर गुस्सा हुए, भड़बड़ाए, या जो भी डिस्ट्रप्शन, जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग आप लोगों के बीच में आई, वो किसी तरह से ख़त्म हो जाए, किसी तरह से क्लींस हो जाए, वो टॉक्सिक पास्ट वो किसी भी तरह से क्लींस हो जाए, ये पर्सन अब ये चाह रहे हैं, ठीक है। क्योंकि अब इन्हें डर लगने लगा है कि ऐसे ही अगर समय जाता रहा और ऐसे ही अगर चीज़ें हुई तो डेफिनेटली आप मूव ऑन कर जाओगे, या आपने ऑलरेडी कर भी लिया हो तो इसका भी कोई भरोसा नहीं है। क्योंकि इस पर्सन को कहीं ना कहीं इन्होंने चाहे आपसे बात बोली हो या नहीं, इस इस पर्सन को पता था कि आप इनकी लाइफ में क्या हो, आप इनकी लाइफ में अबेंडेंस हो, प्रॉस्पेरिटी हो, एक ऐसा सपोर्ट हो जो इन्हें हर तरह से सपोर्ट करता था या करती थी, चाहे फाइनेंशियली चाहे इमोशनली, यानी कि ओवरऑल आप एक प्रॉस्पेरिटी के तरह थे जो इनकी बातें सुनता था या सुनती थी, ठीक है। तो ओवरऑल इस पर्सन को आपकी खामोशियाँ डरा रही हैं, काफ़ी ज़्यादा इन चीज़ों से अपसेट हो रहे हैं और इन्हें डरा रही हैं कि आपने ऑलरेडी मूव ऑन कर लिया और अभी अकेले रह गए वही गेम खेलते हुए। जिसके साथ ये गेम खेलना चाह रहे थे वो तो यहाँ पर निकल ही गया है, अकेले ये गेम खेलते रह गए हैं। ओवरऑल जैसा चाह रहे थे चीज़ें उस फ्लो में नहीं गई, चीज़ें किसी और बहाव में चली गई, ऐसा इस पर्सन को डर लग रहा है आपकी खामोशियों से। और मुझे यहाँ पर यह भी दिख रहा है कि डीप इनसाइड अब इस पर्सन को ऐसा भी फील होता है कि ये ना घर के रहे ना घाट के रहे, क्योंकि ऑब्वियसली ना आपकी साइड जाने के रहे, क्योंकि इन्होंने ये गेम स्टार्ट करा था अपनी पॉलिटिक्स, अपनी स्मार्टनेस, अपनी ओवर स्मार्टनेस दिखाने के लिए, तो ये ना घर के न रहे ना घाट के रहे। और आपके मूव ऑन करने की चीज़ें कहीं ना कहीं इस पर्सन के लिए एक बहुत बड़ा धक्का था, ठीक है, क्योंकि ये ऐसा एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, क्योंकि इन्हें आपके लिए ये पता था कि आप इन पे बहुत डिपेंड हो। हो सकता है फाइनेंशियली भी आप इन पर बहुत डिपेंड हो या फिर इमोशनली तो ऑब्वियसली आप इन पर ही डिपेंड थे, आपको इनकी आदत थी। तो इस तरह से आपकी खामोशियाँ इस पर्सन के लिए इनकी लाइफ का बहुत बड़ा धक्का था, ये भी यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए, बताइए व्यूअर्स के पर्सन को उनकी खामोशियाँ किस तरह से डरा रही हैं, यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। फोर ऑफ वॉन्ड्स के ऊपर फोर ऑफ वॉन्ड्स ही आया है, seven of swords, seven of pentacles. Definitely यहाँ पे आपके लिए नंबर फोर और सेवन यानी कि अप्रैल और जुलाई मंथ इंपॉर्टेंट दिख रहा है, जो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे कि किस तरह से आपसे रिलेट कर रहे हैं। फाइव ऑफ पेंटिकल्स अगेन आया है, यानी कि नंबर फाइव, टेम्परेंस। गाइड कीजिए, यहाँ पे एक कार्ड पलटा, द हर्मिट के ऊपर अगेन द हर्मिट। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए व्यूअर्स के पर्सन के ऊपर इनकी खामोशियाँ किस तरह से असर डाल रही हैं। Two of cups, three of pentacles, three of cups. Guide कीजिए यूनिवर्स और बताइए किस तरह से असर डाल रही हैं इस पर्सन के ऊपर। The world, Bottom of the deck है नाइट ऑफ कप्स। तो देखिए एनर्जीज तो ओवरऑल सभी हो गई थी, तो एनर्जीज डिस्कस नहीं करी जा रही है। नंबर टू, नंबर थ्री और नंबर नाइन, यानी कि आपका हो गया फरवरी, मार्च और सितंबर मंथ, जो मुझे आप लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट दिख रहा है। देखिए कुछ लोगों के केस में तो यहाँ पर ये भी हुआ है कि इस पर्सन ने आपको अपनी स्मार्टनेस दिखाने के लिए ये आपसे, आपकी लाइफ से चुपचाप भी गए हैं with this seven of swords card. और ये कहीं ना कहीं आपको किसी चीज़ का रियलाइज़ कराना चाह रहे थे, कोई बात आप लोगों के बीच में ऐसी थी जो शायद आपने उस वक्त में गौर नहीं करी है। यहाँ पर इसी रीज़न की वजह से ये पर्सन आपकी लाइफ से गए हैं। और कुछ लोगों के केस में डेफिनेटली ये थर्ड पार्टी की वजह से ही आपकी लाइफ से चुपचाप गए हैं, चाहे ये थर्ड पार्टी कोई भी क्यों ना हो। आपको इस चीज़ का रियलाइज़ हुआ नहीं, लेकिन डेफिनेटली जाने की वजह यहाँ पर थर्ड पार्टी तो दिख रही है, चाहे फैमिली हो चाहे कोई और रिलेशनशिप हो, चुपचाप जाने का रीज़न यहाँ पर यही दिख रहा है। ठीक है, सवाल पर आते हैं, ठीक है, कि इस पर्सन को आपकी खामोशियाँ किस तरह से डरा रही हैं। देखिए बेसिकली ये बातें तो यहाँ पर पूरी तरह से क्लियर हो रही है कि आप लोगों के बीच में ये जो खामोशी थी ना, ये एक गेम था जो इस पर्सन ने स्टार्ट करा था। ये एक गेम था जिसमें आपको किसी चीज़ का रियलाइज़ कराया जा रहा था, आपको साइलेंट ट्रीटमेंट दिया जा रहा था, मतलब आपको इस तरह से रियलाइज़ कराया जा रहा था इस पर्सन की साइड से कि देखो अगर ये आपकी लाइफ में नहीं रहे तो आपकी लाइफ कितनी ज़्यादा अंधेरे में हो जाएगी, कितनी बिखर जाएगी, या आप अपनी लाइफ में कुछ भी नहीं कर पाओगे इनके बिना। तो मुझे यहाँ पर कहीं ना कहीं देखो आपकी साइड से इनके ऊपर डिपेंडेंसी बेहद ज़्यादा दिखाई दे रही है। जिस चीज़ का ये पर्सन ना फ़ायदा उठा रहे थे, जिस चीज़ के बेसिस पर ये आपको कंट्रोल करना चाह रहे थे, फिर चाहे ये आपको किसी भी तरह से कंट्रोल करना चाहें, एज एन हो सकता है थर्ड पार्टी भी हो तो उसके कंट्रोल में, अपने कंट्रोल में आपको रखना चाह रहे हो। तो ओवरऑल यहाँ पर एक गेम ही प्लॉट आपके लिए करा गया था। वो बात और है कि भाई इनका जो पाला पड़ा वो किसी और से पड़ा, यानी कि इस पर्सन ने गलत इंसान से टक्कर ले ली, पहाड़ से टक्कर ले ली, ऐसा भी इन्हें फील होता है, क्योंकि आपने भी इनकी तरफ बढ़ने की जगह अपने आप पर काम करना, अपनी इम्पोर्टेंस पे काम करना, अपने आप को हील करना, अपने पेंटिकल्स पे काम करना, यानी कि आपने हार्ड वर्क करना स्टार्ट कर दिया, वो भी अपने ऊपर, बजाय इस रिलेशनशिप के ऊपर। हालांकि कुछ एफर्ट आपने करे हैं, ये चीज़ें यहाँ पर दिख रही हैं कि ताकि रीयूनियन हो जाए, बैलेंस हो जाए, लेकिन अल्टीमेटली जब आपको इस गेम के बारे में समझ में आया तो आपने अपने ऊपर, अपनी वैल्यू के ऊपर, अपने आप को बैलेंस करने के ऊपर और अपने पेंटिकल्स पर काम करना, उस पर हार्ड वर्क करना स्टार्ट कर दिया और अपने आप को भी चुप कर लिया। लेकिन यही खामोशी इस पर्सन को डरा रही है और बार बार इन्हें ये रियलाइज़ करा रही है कि आप इनसे आगे बढ़ रहे हो, आप इन पर डिपेंड नहीं हो रहे हो, बल्कि आप इनसे दिन ब दिन ग्रो करते जा रहे हो, आप दिन ब दिन हील होते जा रहे हो और इनकी इम्पोर्टेंस आपकी नज़रों में कम होती जा रही है। क्योंकि अब ऑब्वियसली जब आपको अपनी इम्पोर्टेंस समझ में आ रही है कि आप क्या हो, तो इनकी इम्पोर्टेंस आपकी नज़रों में बहुत ज़्यादा कम होती जा रही है। जो चीज़ें कहीं ना कहीं इस पर्सन के लिए एक सरप्राइज़ थी आपकी साइड से, क्योंकि ये ऐसा सोच नहीं रहे थे कि आप ऐसा कोई स्टेप भी ले लोगे। मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि ये जो भी गेम प्लॉट करा गया है ये सिर्फ इस पर्सन की साइड से नहीं करा गया है, काफ़ी लोगों के केस में यहाँ पे पीछे भी काफ़ी लोग दिख रहे हैं, यानी कि ये पर्सन तो थे ही इस तरह का गेम खेलने में, लेकिन पीछे भी यहाँ पर कोई लोग दिख रहे हैं ताकि ये लोग आपको कंट्रोल कर सके या अपनी कंडीशंस या अपने हिसाब से आपको चला सके। तो यहाँ पर ये दिख रहा है कि आपके पर्सन को आपकी खामोशियाँ बार-बार ये याद दिला रही है कि इन्होंने ना अपने इसी गेम की चक्कर में, इसी होशियारी के चक्कर में आपको लॉस कर दिया, आपको खो दिया और वही चीज़ें इन्हें बार-बार आपकी तरफ बढ़ने के लिए उकसा भी रही हैं। यानी कि इनका दिल करता है कि आपकी तरफ ऑफ़र लेकर जाए, रीयूनियन का ऑफ़र लेकर जाए और जो बैलेंस आप इनसे चाह रहे थे, जो न्याय इनसे चाह रहे थे, वो बैलेंस ही आपको दे। तो डीप इनसाइड इस पर्सन के मन में सिर्फ और सिर्फ आप चलते हो, आपकी नेचर, आपका प्यार, आपकी क्यूटनेस या आप इनके लिए कितने ज़्यादा नीडी थे, वो सब डीप इनसाइड इनके मन में काफ़ी ज़्यादा चलती हैं। तो यानी कि ओवरऑल मैं बोलूँ तो आपके पर्सन के ऊपर आपकी खामोशियाँ बहुत ज़्यादा असर डाल रही हैं, इन्हें बहुत ज़्यादा डरा रही हैं। साथ में इन्हें ये भी डरा रही हैं आपके मामले में कि आप बदल रहे हो, आप बदल गए हो, आप स्ट्रांग हो गए हो, आप पहाड़ बन गए हो, आप मतलब आपने इम्प्रूवमेंट करा है। तो इस तरह से ये चीज़ें ना इन्हें बार बार ये चीज़ें रियलाइज़ करने के लिए डरा रही हैं कि अगर आप इसी तरह से ग्रो करते रहे तो ओवरऑल आप इस पर्सन की साइड क्यों जाओगे, आप इनकी तरफ क्यों बढ़ोगे। तो वो इस तरह से इन्हें डरा रही हैं कि आप इनके सामने क्यों झुकोगे, इनके कंट्रोल में क्यों रहोगे जब आप ऑलरेडी अपने आप प्रोग्रेस कर रहे हो। तो इस तरह से इन्हें आपकी खामोशियाँ डरा रही हैं, ठीक है। चलिए आपके लिए गाइडेंस के कार्ड्स निकालते हैं। हालांकि आपने जो भी रास्ता इस वक्त में पकड़ रखा है वो बहुत सही रास्ता है। गाइड कीजिए universe, please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide, मुझे गाइड कीजिए, बताइए मेरे व्यूअर्स को और क्या करना चाहिए, उनके लिए गाइडेंस के कार्ड्स दीजिए। तो पहला आया है मॉर्निंग, गोल्ड, Homeward, bottom of the deck है विलेन। उसके अलग भी नीचे देखिए यहाँ पर आया है एक्सपेक्टेशन, जो कि आप अब नहीं कर रहे हो इस पर्सन से किसी भी तरह की। देखिए बेसिकली मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि आप जो कर रहे हो, जैसे अपने आप पे काम कर रहे हो, अपने आप को खुश कर रहे हो, अपनी दुनिया खुद से क्रिएट कर रहे हो, वो तो आप बहुत सही कर रहे हो। और आप इनडायरेक्टली वे में जो भी आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स चल रही हैं, आपके रिलेशनशिप में जो भी प्रॉब्लम्स चल रही हैं, वो भी आप इनडायरेक्टली सही कर रहे हो, ये भी मुझे दिख रहा है। एज इन आप भी कहीं ना कहीं इस तरह से अपने पर्सन के पास मैसेज सेंड कर रहे हो कि आपने भी कच्ची गोलियां नहीं खेली हैं, ठीक है, यानी कि आप में भी लड़ने का हुनर है, आप में भी अपने आप पर काम करने का हुनर है। ओवरऑल आप जो भी कर रहे हो अपनी स्टोरी खुद से क्रिएट करने के लिए कर रहे हो, उसके लिए चाहे आपको कितने भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्यों ना फेस करने पड़े हो, कितना ही ज़्यादा आपने अपने आप को बदल ही क्यों ना लिया हो, जो इस पर्सन को भी डीप इनसाइड फील हो रहा है कि हाँ आप पहले से बदल गए हो। तो आपकी खामोशी इस पर्सन को डरा भी रही है और आप भी अपनी चीज़ों को सही तरह से अपने आप को खामोश रखकर करते हुए मुझे नज़र आ रहे हो। ओवरऑल यही चीज़ें आपके लिए गाइडेंस आई है कि आप जो कर रहे हो बहुत सही कर रहे हो और इसी रास्ते पर आपको चलना है। अगर आपको अपने सेल्फ रिस्पेक्ट को बचाए रखना है, अगर आपको अपने रिलेशनशिप में बैलेंस चाहिए तो, तो आप बहुत सही कर रहे हो। इस पे आप कभी भी घबराना नहीं है, कभी भी डरना नहीं है कि आप सही कर भी रहे हो या नहीं कर रहे हो, तो इन चीज़ों से आपको डरना नहीं है, ठीक है। तो I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो, इस रीडिंग के माध्यम से आपको किसी तरह की कोई क्लियरिटी मिली हो, आप अपने आप को इस रीडिंग से कनेक्ट कर पाए हो। अगर आपको रीडिंग पसंद आती है, इसके माध्यम से किसी तरह की कोई क्लियरिटी मिलती है तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर, और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं इसी तरह से नई नई रीडिंग्स, नए नए टॉपिक्स आप लोगों के लिए लेकर आ सकूं और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.